सो हेलो फ्रेंड्स, आज से हम नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं इस बुक की, What I Learned About Investing from Darwin, जो pulak prasad जो है उन्होंने लिखी है। तो अभी तक मतलब हम ये जो जितने भी बुक्स डिस्कस कर रहे हैं तो वो ये बुक डिस्कस कर रहे हैं जो मैं खुद पढ़ रहा हूँ, और मतलब जो बुक्स मुझे अच्छी लग रही है, मुझे मैं चाहता हूँ कि मैं आपके साथ भी वो उसको उसका जो स्निपेट्स है, उसका जो लर्निंग्स है, उसको मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो उसी के हम चैप्टर्स वगैरह अभी हम डिस्कस कर रहे हैं। तो अगेन ये बुक जब मैं पढ़ रहा था तो ये बुक जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आपको भी ये बुक पढ़ना चाहिए। तो इसके लिए हम आपके लिए डिस्क्रिप्शन में या तो कमेंट सेक्शन में उसका आपको अमेज़न का लिंक दे देंगे, तो आप वहाँ से भी परचेस कर सकते हो। प्लीज़ नोट कि हमारा यहाँ पे कोई भी तरह का किसी भी तरह का ऑथर जो है उनके साथ किसी भी तरह का हमारा यहाँ पे भी अफिलिएशन नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ हम एक एजुकेशन पर्पज़ के लिए हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। दूसरी चीज़, जब भी हम इस पूरी सीरीज़ में, I think इस बुक के दस चैप्टर हैं, तो हम जितने भी वीडियोस इस बुक के हम बनाने वाले हैं, तो यहाँ पे प्लीज़ एक चीज़ हमेशा याद रखना कि यहाँ पे हम बहुत सारे स्टॉक्स के जो लिस्टेड इक्विटीज़ है यहाँ पे या तो बाहर की कंट्रीज़ में, उसके हम नाम वगैरह ले सकते हैं purely for the discussion purpose. तो आपको प्लीज़ ये चीज़ हमेशा देखना है कि आपको किसी भी तरह का स्टॉक का यहाँ पे हम कोई भी रिकमेंडेशन हम नहीं देते हैं, कहीं पे भी नहीं देते, ना ही हमारा कोई टेलीग्राम चैनल है, सिर्फ और सिर्फ हम अवेलेबल अभी के लिए है यूट्यूब पे। तो ये बात का हमेशा ख्याल रखिए। तो उसी के साथ अभी हम स्टार्ट करते हैं कि इस चैप्टर में हम डिस, डिस्कस क्या करना है। तो हम डिस्कस करने से पहले हम थोड़ा आ, जो ऑथर है उसका जो बैकग्राउंड है वो क्या है। तो pulak prasad जो है उनका अभी एक सिंगापुर बेस्ड फर्म है नालंदा कैपिटल करके, जो इंडिया की इक्विटीज़ है, लिस्टेड कंपनीज है, उसमें वो इन्वेस्ट करते हैं। तो नालंदा कैपिटल के फाउंडर है। दूसरा, बिफोर फाउंडिंग नालंदा कैपिटल वो मैकिन्से कंसल्टिंग फर्म है, उसमें भी काम कर चुके हैं। और उसके अलावा एक वारबर्ग पिनकस करके एक प्राइवेट इक्विटी फर्म है बेस्ड आउट ऑफ यूएस, तो वहाँ पे भी वो काम कर चुके हैं। और उसके बाद अभी फाइनली उन्होंने नालंदा कैपिटल जो है वो फाउंड किया है। तो वही ये है मेनली pulak prasad का जो बैकग्राउंड जिसको हम बोल सकते हैं। तो और बहुत सालों से वो इंडियन इक्विटीज़ में इन्वेस्ट कर रहे हैं और उसी का जो एक एक्सपीरियंस है वो उन्होंने इस बुक के अंदर डिस्कस किया है। और दूसरी चीज़ ये भी मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो ऑथर है उन्होंने बहुत सारे नेचर मतलब प्रकृति से बहुत सारे एग्जाम्पल्स यहाँ पे लिए हैं, बर्ड्स के, एनिमल्स के। तो वो सारे एग्जाम्पल्स हम यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि मैं उतना उस चीज़ों में एक्सपर्ट नहीं हूँ कि मैं एक कॉन्फिडेंटली वहाँ पे आपको वो उस चीज़ों के डिलीवर कर पाऊँ। बट यहाँ पे हम क्या डिस्कस करेंगे, जो उनके जो स्टॉक मार्केट के investing के जो मेन फंडामेंटल्स है, कोर प्रिंसिपल्स है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो प्लीज़ बस यही चीज़ आप याद रखना। तो उसी के साथ हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला जो चैप्टर है वहाँ पे उन्होंने investing में सबसे आ, अगर इम्पोर्टेंट कोई चीज़ है तो वो ये है कि आपको कहाँ पे इन्वेस्ट नहीं करना है, कौन सी कंपनीज में आपको इन्वेस्ट नहीं करना है। मतलब यहाँ पे हमने बहुत सारी जगह पे हमने देखा होगा, बहुत सारी यूट्यूब पे ऐसे वीडियोस अवेलेबल है, चैनल्स अवेलेबल है कि जो बोलते हैं कि आप यहाँ पे इन्वेस्ट करो, इस कंपनी में इन्वेस्ट करो, इस कंपनी में ट्रेड करो। हमें सबसे पहले हमारा जो पर्पस होना चाहिए वो ये है कि हमें कहाँ पे इन्वेस्ट नहीं करना है, ऐसी कौन कौन से सेक्टर्स है, कौन से स्टॉक्स है, या कैसी ऐसी कंपनीज जो है कि जहाँ पे हमें इन्वेस्ट करने से बचना चाहिए। तो यही चीज़ हमने पहले जब सौरभ मुखर्जी के जो डायमंड इन द डस्ट हमने जब डिस्कस करा था तो सेम चीज़ हमने वहाँ पे भी वहीं से स्टार्ट किया था कि आपको स्टॉक मार्केट में जो लॉस है उसको कैसे अवॉइड करना है। तो ये चीज़ हमें हमेशा याद रखनी है। तो यही बस उसी पॉइंट के साथ हम ये चैप्टर की जो है वो शुरुआत करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो हम यहाँ पे अगेन मैंने जैसे बोला कि लर्निंग्स ही हम मेन जो है वो फोकस करेंगे। जो नेचर के रिलेटेड बुक के अंदर डिस्कशन किया गया है वो अगर आपको अगर लगता है कि आपको पढ़ना है तो प्लीज़ आप बुक का जो लिंक हमने दिया है वहाँ से बुक आप बाय बाय कर सकते हो। आप अपने हिसाब से भी बाय कर सकते हो, हमारा कोई भी तरह का एफिलिएशन नहीं है, प्लीज़ वो चीज़ ध्यान में रखना। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला है कि आपको ये चीज़ समझना है कि आपको स्टॉक मार्केट में जब आते हो तो आपका पहला पर्पस ये होना चाहिए कि आपका जो कैपिटल है, आपका जो मनी है, वो आपको लूज नहीं करना है। आपको रिटर्न पे कम फोकस करना है, आपका फोकस ज़्यादा होना चाहिए रिस्क पे। अब जब भी स्टॉक मार्केट जो है वो बहुत ही एक डेंजरस प्लेस, मतलब यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आपके पैसे जो है वो आपको आपके पास से लेके वो रफू चक्कर होना चाहते हैं। तो ऐसे बहुत सारी प्लेसेस हैं, मतलब ट्रेडिंग भी हो सकता है, वो इन्वेस्टिंग भी हो सकता है किसी कंपनी में। तो यहाँ पे हमें यही चीज़ हमेशा ध्यान में रखनी है कि जब भी आप स्टॉक मार्केट में इक्विटीज़ में आप इन्वेस्ट करते हो तो आपको ये फोकस करना है, ये चीज़ हमेशा ध्यान रखनी है कि आपको पहला आपका ऑब्जेक्टिव यही होना चाहिए कि आपका जो कैपिटल है उसको आपको प्रोटेक्ट करना है। रिटर्न तो बाद में आ ही जाएगा। और दूसरा रिस्क जो है वो भी हमें हमेशा ध्यान में रखना है किसी भी कंपनी किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले। और यहाँ पे अगेन ऑथर ने भी यही चीज़ बोला हुआ है कि वॉरेन बफेट का जो कोट है कि there are only two rules, rule number one never lose money, और रूल नंबर टू है कि never forget rule number one. तो यही चीज़ हमेशा याद रखनी है कि हमें रिस्क पहले देखना है, रिटर्न बाद में, और हमें हमारा जो कैपिटल है उसको प्रोटेक्ट करना है, उसके बाद हमें आगे फोकस करना है कि अब हम क्या करें। तो ये सबसे बड़ा लर्निंग है। तो यही मिस्टेक जो हमने भी देखा है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने ट्रेडिंग में बहुत सारा पैसा ऑलरेडी वो खो चुके हैं स्टॉक मार्केट में। तो ये हमेशा हमें याद रखना है कि हमें हमारा जो कैपिटल है उसको नहीं खोना है, उसके बाद हमें देखना है। और अगेन यहाँ पे अगर हम देखें ना तो हावर्ड मार्क्स की एक और एक बुक है द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग करके, तो वहाँ पे भी वो वही बोलते हैं कि हावर्ड मार्क्स को अगर किसी चीज़ से डर लगता है ना तो वो यही है कि permanent loss of capital in the market. मतलब किसी भी कंपनी या तो कोई बॉन्ड में, जैसे वो हावर्ड मार्क्स जो है वो बॉन्ड में भी इन्वेस्ट करते हैं जंक बॉन्ड्स में, तो अगर मतलब जब जो भी पैसा उन्होंने लगाया था अगर वो परमानेंटली अगर वो जीरो हो गया, वो कैपिटल जो उन्होंने लगाया था वो जीरो हो गया, तो वो सबसे बड़ा लॉस है। तो यही चीज़ मतलब वो बोलते हैं कि अगर मुझे स्टॉक मार्केट में अगर या तो इक्विटीज़ में या तो बॉन्ड मार्केट में कहीं पे अगर डर लगता है तो वो यही है कि मेरा जो पैसा है वो कंप्लीट जीरो ना हो जाए। तो ऐसे बड़े बड़े इन्वेस्टर जो है ना वो भी यही फोकस करते हैं कि उसका जो कैपिटल है, उनका कैपिटल है, उनको पहले प्रोटेक्ट करें, उसके बाद वो रिटर्न के बारे में सोचेंगे। तो ये पहला पॉइंट था। फिर नेक्स्ट पॉइंट है कि जितने भी ग्रेट इन्वेस्टर्स होते हैं वो एक ग्रेट रिजेक्टर भी होते हैं। पॉइंट ये है कि जब आप किसी भी कंपनी में, लेट्स से कि अगर स्टॉक मार्केट में आप इन्वेस्ट करने आते हो, in in the Indian stock market only there are around six thousand companies that are listed, right. छह हज़ार जितनी कंपनीज जो है वो इंडिया के स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है। तो यहाँ पे मतलब एक इन्वेस्टर कितनी कंपनीज में वो इन्वेस्ट कर पाएगा, कितनी कंपनीज में वो एनालाइज कर पाएगा। तो यहाँ पे एक अच्छा इन्वेस्टर जो होता है, एक बहुत ही अच्छा इन्वेस्टर जो होता है, वो एक बहुत ही अच्छा एक रिजेक्टर भी होता है। बहुत बार ऐसा भी होगा कि आपको लगेगा कि ये कंपनी बहुत सही है, फंडामेंटल्स बहुत सब कुछ सही है, बट फिर भी आपको उसको रिजेक्ट करना पड़ता, पड़, पड़ता है किसी सर्टेन पैरामीटर के बेस। तो आपको ये चीज़ भी हमेशा याद रखनी है कि आप कोई भी सेक्टर उठा के देख लो, फॉर एग्जांपल सैनिटरी वेयर का सेगमेंट है, तो वहां पे भी अराउंड 10 से 12 प्लेयर जो है, जो अच्छे खासे प्लेयर की बात कर रहा हूँ, छोटे प्लेयर हो भी सकते हैं ज़्यादा, बट जो 10-12 प्लेयर जो अच्छे हैं, राइट, तो उसमें से भी आपको आ, मतलब बहुत सारी कंपनीज हो, 10-12 प्लेयर में से भी तीन चार प्लेयर ऐसे होंगे कि जो बहुत ही अच्छे हों ऑन ऑलमोस्ट ऑल पैरामीटर्स। तो वहां पे भी आपको फिर अगर लेट से कि आपको एक कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो बाकी के जो तीन चार प्लेयर है उसको आपको रिजेक्ट करना पड़ेगा। तो आपको ये समझना है कि आपको अगर अच्छा इन्वेस्टर बनना है तो पहले आपको एक अच्छा रिजेक्टर बनना पड़ेगा। तो अगेन यहाँ पे चार्ली मंगर जी ने भी आ, जो बोला हुआ है कि इन्वर्ट ऑलवेज इन्वर्ट, मतलब कि आपको किसी भी कंपनी में अगर आपको लेट से इन्वेस्ट करना है तो पहले आपको उसके रीजंस फाइंड आउट करने हैं कि आपको उस कंपनी में इन्वेस्ट क्यों नहीं करना चाहिए। आपको ऐसे उसकी जो एंटीथीसिस है वो आपको पहले पता होना चाहिए। इसी के बारे में यहाँ पे Pulak Prasad जो है वो बात कर रहे हैं कि ग्रेट इन्वेस्टर जो होता है वो एक ग्रेट रिजेक्टर भी होता है। और यहाँ पे उन्होंने एक रियल एस्टेट स्टॉक्स के बारे में भी थोड़ा बहुत डिस्कशन किया हुआ है कि जब अराउंड अर्ली 2000 में जब आ, इंडिया में जब इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड स्टॉक्स के बारे में बहुत बहुत बारी डिस्कशन हो रहा था, तो यही चीज़ था कि रियल एस्टेट स्टॉक्स जो थे वो डिमांड में थे, अच्छी खासी आ, मतलब रिटर्न भी जनरेट कर रहे थे उस टाइम पे अपने शेयर होल्डर्स के लिए। बट फिर भी Pulak Prasad आ, जो है उन्होंने इस इस सेक्टर में इन्वेस्ट नहीं किया था, क्योंकि उनको लग रहा, उनको नहीं लग रहा था कि ये जो रियल एस्टेट स्टॉक्स का जो है आ, जो यूफोरिया अभी मार्केट में चल रहा है वो सस्टेनेबल है, और कंपनीज भी जो इस सेक्टर के अंदर है उस पर इतना वो लोग Pulak Prasad जो है वो उतना ट्रस्ट नहीं करते हैं, आज भी नहीं करते हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं और उसी की वजह से उन्होंने रियल एस्टेट स्टॉक उस टाइम पे भले ही बढ़ रहे थे फिर भी उन्होंने उसमें एक रुपया भी इन्वेस्ट नहीं किया था। तो ये यहाँ पे एक आ, हमारा हमारे लिए लर्निंग है। फिर नेक्स्ट है कि वो कभी भी टर्न अराउंड कंपनीज में इन्वेस्ट नहीं करते हैं। मतलब बहुत बार ऐसा होता है, फॉर एग्जांपल अभी भी है इंडिया में आई थिंक एक या दो ऐसी कंपनीज है कि जो रियल एस्टेट सेक्टर में उसके हाउसिंग फाइनेंस वगैरह में काम करती है। तो जनरली लोग या ना बॉटम फिशिंग का ट्राई करते हैं कि हम इतने भाव में कर, परचेस कर लेते हैं, कंपनी अभी टर्न अराउंड होंगी, आ, जो प्रमोटर थे वो एग्जिट हो गए, नया मैनेजमेंट आ गया, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी बातें चलती है। बट अगेन यहाँ पे Pulak Prasad जी जो है वो एक्सट्रीमली क्लियर है कि उनको अपने आ, अपना जो आ, उनका जो पोर्टफोलियो है उसमें वो टर्न अराउंड में कभी भी वो इन्वेस्ट नहीं करते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने आ, अपनी ये जो आर्ग्यूमेंट है उसके लिए उन्होंने दो एग्जांपल्स दिए हैं, आईबीएम का और जेसी पेनी का। आईबीएम जैसे हमको पता है कि वो एक टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन प्रोवाइडर है बेस्ड आउट ऑफ यूएस। आईबीएम में क्या हुआ था कि आईबीएम एक टाइम पे बहुत ही अच्छा कर रही थी, बट उस बट you know एक certain period of time IBM का जो प्रॉफिट मार्जिन वगैरह होना चाहिए, प्रॉफिट का जो ग्रोथ होना चाहिए वो नहीं हो रहा था। तो उसकी वजह से उन्होंने क्या किया कि एक नया सीईओ लाते हैं जो कंपनी को टर्न अराउंड करेगा। तो वहां पे हुआ ये कि आईबीएम में जो एक कैंडिडेट जो फाइनल हुआ, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने अप्रूव किया था उसके सीईओ की पोजीशन के लिए, तो उस बंदे को टेक्नोलॉजी के रिलेटेड कोई भी तरह का वहां पे एक्सपीरियंस नहीं था।
वर्सेस जेसी पेनी, तो जेसी पेनी में जब जो कंपनी जो थी वो डाउन टर्न में थी और जब बोर्ड ने नया सीईओ अपॉइंट किया कंपनी को टर्न अराउंड करने के लिए, तो वहाँ पे भी सेम कि जेसी पेनी, सेम तो नहीं बोल सकते, बिल्कुल ही अपोजिट हुआ था कि जेसी पेनी एक रिटेलर है, जैसे हमारे यहाँ डीमार्ट है उसी तरह से जेसी पेनी टाइप एक कंपनी है वहाँ पे रिटेलिंग की। तो उन्होंने जो सीईओ की पोजीशन के लिए जिसको फाइनल किया था उस बंदे को अच्छा खासा एक्सपीरियंस था ऑलरेडी, और वो स्पेशलिस्ट, मतलब ऐसा बोलते थे कि वो टर्न अराउंड का स्पेशलिस्ट काइंड ऑफ थिंग। तो उन्होंने वो जो सीईओ जब आया तो उसने बहुत सारी चीज़ें कंपनी में चेंज करी। तो ये दो केसेस है, मतलब एक आईबीएम है कि जहाँ पे उसका जो सीईओ है, नया सीईओ जो आने वाला है उसको कोई भी तरह का टेक्नोलॉजी का एक्सपीरियंस नहीं है, वर्सेस जेसी पेनी में जो नया सीईओ आने वाला है उसमें उसको पूरी तरह से सब कुछ रिटेलिंग का एक्सपीरियंस था। अभी जब final after certain period of time जब आ, पता चला कि रिजल्ट क्या कैसे आ रहे हैं, दोनों सीईओ जब कंपनी का चार्ज लिए और उसके बाद क्या रिजल्ट आ रहे हैं, तो पूरा अपोजिट था। मतलब यहाँ पे आईबीएम का जो सीईओ जिसको टेक्नोलॉजी का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं था, वो उसने मैनेज कर लिया आईबीएम को एक अच्छा खासा एक अगेन एक नई कंपनी, एक अच्छा खासा ब्रांड बनाने के लिए। वर्सेस जेसी पेनी जो था, तो वहाँ पे जेसी पेनी जो है वो धीरे धीरे करके ऑलमोस्ट बैंक्रप्सी की तरफ पहुंच गया और कोविड में आई थिंक उसने ऑलरेडी बैंक्रप्सी फाइल कर दिया है। तो ये मतलब यहाँ पे ये किससे हमें ये समझना है कि टर्न अराउंड में हम अगर प्रिडिक्ट करने चाहें चाहेंगे कि ये मैनेजमेंट है, इसको इस मैनेजमेंट को इतना एक्सपीरियंस है और ये इस कंपनी को टर्न अराउंड कर देगा, तो वो बहुत ही गलत हो जाएगा। तो यही चीज़, यही आर्ग्यूमेंट यहाँ पे pulak Prasad जी जो है वो आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं। तो हमें ये भी हमेशा ध्यान रखना है कि हमें टर्न अराउंड वाली जितनी भी कंपनीज हैं वहाँ पे हमें बचना चाहिए ऐसी कंपनीज में इन्वेस्ट करने से। ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे ये है कि आपको जितनी भी डेट वाली कंपनी जो है, जो कम, जिस कंपनी ने भी बहुत सारा डेट लिया हुआ है उससे आपको दूर रहना है। यहाँ पे बहुत सारी आर्ग्यूमेंट्स है ऑलरेडी। तो यहाँ पे आ, अगर आप, आपको ऐसे समझना है कि जब भी किसी कंपनी कोई कंपनी डेट लेती है तो वहाँ पे वो कंपनी को एक इंटरेस्ट अमाउंट जो है वो हर क्वार्टर में उसको पे करना रहता है, जिससे भी उसने पैसा लिया है, कैपिटल लिया है, राइट। वो बॉन्ड होल्डर भी हो सकते हैं या तो बैंक से भी उन्होंने वो कैपिटल जो है वो उठाया हो सकता है। तो जब भी हाई इंटरेस्ट वाला सिनारियो आता है तब जाके ये जो डेट वाली कंपनी है उनको बहुत सारा प्रॉब्लम्स आ सकता है। मतलब यहाँ पे ये ऐसा हो सकता है कि अगर आपका डेट ज़्यादा है मतलब आपका इंटरेस्ट जो है वो भी ज़्यादा होगा। तो अगर ज़्यादा इंटरेस्ट है और अगर हाई इंटरेस्ट रेट वाला जो सीनारियो है जैसे अभी है, तो उस उस टाइम पे क्या होता है कि आपका जो मेजोरिटी जो आपका प्रॉफिट आना चाहिए उसमें से मेजोरिटी जो पार्ट है वो तो सिर्फ और सिर्फ आपका इंटरेस्ट पे करने में ही चला जाता है। तो अल्टीमेटली जो शेयर होल्डर के लिए जो वेल्थ बचना चाहिए, जो वेल्थ क्रिएट होना चाहिए स्टॉक प्राइस के अप्रिसिएशन में, वो भी नहीं हो पाता है। तो ये चीज़ हमें हमेशा याद रखनी है। और लेट्स से कि अगर किसी कंपनी में अगर डेट बहुत ही कम है, कंपनी का बिजनेस जो है वो रॉक सॉलिड है, तो ऐसी सिचुएशन में क्या हो सकता है? तो यहाँ पे Pulak Prasad जी ने एशियन पेंट का एग्जाम्पल लिया है। अगेन जैसे हमने पहले बोला, यहाँ पे किसी भी तरह का कोई भी तरह का स्टॉक का रिकमेंडेशन नहीं है, बाय सेल होल्ड किसी भी तरह का रिकमेंडेशन नहीं है, तो ये चीज़ याद रखना। तो again let's start with the case study of Asian Paint और कोविड में उन्होंने क्या किया था। तो जबकि जब हमें पता है कि कोविड नाइन्टीन जब आया था तो बहुत सारी अच्छी कंपनीज जो थी वो भी अपने एम्प्लॉयज़ को या तो सैलरी कट कर रही थी या तो अपना जो वर्कफोर्स है उसको कम कर रही थी। बट जबकि आ, उस टाइम पे एशियन पेंट की जिसके पास डेट उसकी बैलेंस शीट पे बहुत ही कम है और कैश का जो रिजर्व है वो बहुत ही ज़्यादा है, उस कंपनी ने क्या किया, उसने क्या किया कि अपनी एम्प्लॉयज़ जो है उनकी जो सैलरी थी उनको बढ़ा दिया। उनको उन्होंने रीज़न भी क्या दिया कि अपने एम्प्लॉयज़ जो है उनका जो मोरल है उसको हमें बढ़ाना है, और उसकी वजह से उन्होंने उस टाइम पे जब एवरीबडी वॉज लेइंग ऑफ उन्होंने अपने एम्प्लॉयज़ की सैलरी बढ़ाई। I think उन्होंने बहुत सारे अदर बेनिफिट्स भी दिए थे उस टाइम पे कोविड नाइन्टीन के टाइम पे अपने एम्प्लॉयज़ को। तो ये बहुत सारी चीज़ें एशियन पेंट ये, ये चीज़ क्यों कर पाया, सबसे बड़ी बात तो वही है। मतलब जब एवरी कंपनी जित, ऑलमोस्ट जितनी भी कंपनीज हैं सब एक डाउन टर्म डाउन टर्न फेस कर रही थी, क्योंकि उस टाइम पे कंजप्शन बहुत कम था, मतलब उस टाइम पे पेंट की भी ज़रूरत नहीं। तो उस टाइम पे भी एशियन पेंट जैसी कंपनी ऐसा स्टेप क्यों ले पाई, ऐसा पॉजिटिव स्टेप अपने एम्प्लॉयज़ के लिए क्यों ले पाई, जबकि उसका रेवेन्यू भी कम हो रहा था, उसका प्रॉफिट भी कम हो रहा था। वही चीज़ है कि कंपनी के ऊपर डेट बहुत ही कम था उस टाइम पे और कंपनी के पास जो कैश का रिजर्व है वो भी बहुत ज़्यादा था। तो उन्होंने उसका जो एक यूटिलाइज होना चाहिए, ऑप्टिमल यूटिलाइजेशन होना चाहिए उस कैश का, उस रिजर्व का, वो उन्होंने इस तरह से किया। बट ये वो कब कर पाए, जब उसके पास डेट वो बहुत ही कम था। अगर डेट ज़्यादा होता तो ये वो चीज़ नहीं कर पाते। तो यही हमें समझना है। तो इसलिए हमें अगर कंपनी के पास अगर डेट बहुत बहुत ही ज़्यादा है compare to its cash cash reserve and share capital, तो हमें ऐसी कंपनी से दूर रहना है। फिर हमें ऐसी भी कंपनी से दूर रहना है कि जो बहुत सारे मर्जर्स एंड एक्विजिशन कंटिन्यूअसली करती हो। ऐसी इंडिया में भी बहुत सारी कंपनीज है जो कंटिन्यूअसली कुछ ना कुछ या तो किसी कंपनी को एक्वायर कर रही है। हाँ, अगर लार्ज कैप कोई कंपनी है then it's still it is negotiable, but अगर छोटी कंपनी है वो कंटिन्यूअसली इसको एक्वायर कर रही है, उसको एक्वायर कर रही है, फिर किसी के साथ मर्ज हो रही है, तो ये जो एम एंड ए वाला जो प्रोसेस है ना वो सही नहीं है। मतलब यहाँ पे एक स्टडी भी हुआ था, आई थिंक किसी एक कंसल्टिंग फर्म ने ही स्टडी किया था जो बुक के अंदर भी दिया गया है। तो वहाँ पे भी यही चीज़ बोला गया है कि ऑलमोस्ट 70 टू 80 परसेंट जितने भी मर्जर एंड एक्विजिशंस होते हैं वो सक्सेसफुल नहीं होते हैं, उसके जो आउटकम्स हैं वो फ्रूटफुल नहीं होते हैं। बट फिर भी आप जब भी देखो आ, बहुत सारी कंपनीज फिर भी मर्जर्स एंड एक्विजिशन जो है वो कंटिन्यूसली करती रहती है। तो यहाँ पे एक दो एग्जाम्पल दिए है वैसे, और बहुत ही सही एग्जाम्पल है। पहला एग्जाम्पल है टाइम वार्नर एंड एओएल करके। एओएल मतलब अमेरिका ऑनलाइन करके एक ब्रांड था उस टाइम पे, उस टाइम पे एक कंपनी थी जो मतलब जो नस्डैक का जो बूम था, dot com dot com boom, तो उस टाइम पे एओएल की वैल्यूएशन जो थी वो अराउंड थी 226 यूएस बिलियन डॉलर। मतलब वो उस टाइम पे वर्ल्ड की I think top 10 most valued company थी। तो उस टाइम पे टाइम वार्नर और एओएल इन दोनों ने मर्जर अनाउंस किया।
तो ये मर्जर की जो कुछ वैल्यू बैठ रही थी उस टाइम पे वो कुछ समवेयर अराउंड 350 यूएस बिलियन डॉलर। और उस टाइम पे मतलब हम बात कर रहे हैं अराउंड 2000, 2001 के आसपास की, उस टाइम पे 350 बिलियन डॉलर का जब इन्होंने, इन लोगों ने मर्जर अनाउंस किया तो बहुत सारी बातें हुई कि सिनर्जी होगी, ये होगा, वो होगा। और अल्टीमेटली क्या हुआ, आफ्टर आई थिंक 2 और 3 ईयर्स जो कंपनी का जो एओएल का जो वैल्यूएशन जैसे हमने बोला 226 बिलियन था, वहाँ से वो हो गया समवेयर अराउंड 20 बिलियन डॉलर। और फाइनली आई थिंक वो वेरिजोन ने परचेस कर लिया एओएल को कुछ 4 बिलियन डॉलर में। आप सोचो मतलब कहाँ 226 billion dollar to directly 4 billion dollar. तो इस तरह से उनके जो शेयर होल्डर का जो वेल्थ का जो डिस्ट्रक्शन था वो भी इतना ही सीवियर हुआ है। तो टाइम वार्नर, एओएल सेम चीज़ हुआ। फिर दूसरा हम समझ सकते हैं कि चलो merger and acquisition in certain cases it is good, it creates wealth for its share holder, share holders. But कई कई सारे केसेस में ऐसा भी हो सकता है कि जब कंपनीज जो है वो एक मर्जर या तो किसी कंपनी के साथ मर्ज होने के लिए या तो किसी कंपनी को एक्वायर करने के लिए डेट लेती है बैंक से या मतलब किसी भी मीन से, तो वो वहाँ से पैसा उठाती है, उस पैसे को लेके वो एक नई कंपनी जो है या एग्जिस्टिंग कंपनी है उसको वो एक्वायर करती है। तो सेम चीज़ यहाँ पे हुआ बेयर एजी, मतलब आई थिंक वो क्रॉप साइंस की कंपनी है एग्रोकेमिकल में और बेस्ड आउट ऑफ जर्मनी है। तो उसने ये चीज़ जब ट्राई करी तो उसने मतलब बिफोर एक्विजिशन मतलब मोनसेंटो, उन्होंने एक्चुअली मोनसेंटो करके यूएस का एग्री प्लेयर, एग्रोकेमिकल प्लेयर था, उसको उन लोगों ने एक्वायर किया था। बट हुआ ये मतलब बिफोर एक्विजिशन बेयर जो थी वो अच्छा खासा ग्रो कर रही थी, कंपनी के ऊपर डेट जो था वो बहुत ही कम था और अपने शेयर होल्डर के लिए भी वो कंटिन्यूसली वेल्थ जो थी वो क्रिएट कर रही थी। But after acquiring Monsanto company का जो ओवरऑल वैल्यूएशन था, जो स्टॉक का जो प्राइस था वो बहुत ही डाउन हुआ। उसका रीज़न क्या था कि कंपनी का जो डेट था वो 10 टाइम्स बढ़ गया। मतलब पहले डेट जो भी था उससे 10 टाइम्स हो गया। क्यों? क्योंकि कंपनी ने डेट लिया था फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, तो वहाँ से उन्होंने जो डेट लिया उस डेट को उन्होंने यूज़ किया मोनसेंटो, जैसे हमने बोला यूएस का एग्री एग्रोकेमिकल प्लेयर था, उसको बाय करने के लिए। और इसी चक्कर में हुआ ये कि कंपनी को एवरी ईयर मतलब जो उनका जो इंटरेस्ट पेमेंट था वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया। तो उसकी वजह से कंपनी को कंटिन्यूअसली जितना भी, भले ही वो प्रॉफिट उस टाइम पे भी कर रही थी, ऐसा नहीं था कि प्रॉफिट नहीं कर रही थी, कंपनी प्रॉफिट कर रही थी, बट उसका जो मेजोरिटी ऑफ जो, जो पोर्शन था वो सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट पेमेंट में जाता था हर क्वार्टर। तो ये एक बहुत ही नेगेटिव पॉइंट हुआ जब मतलब बेयर ने जब मोनसेंटो को एक्वायर किया था। अगर वो एक्वायर नहीं करते तो कंपनी अच्छा चल ही रही थी, अच्छा कर ही रही थी। बट जब कंपनी ने ऐसा एक्विजिशन किया और उसको भी मतलब अपने इंटरनल अक्रूवल, मतलब जो इंटरनल कंपनी के पास जो कैश पड़ा था उनसे उस, उन लोगों ने कंपनी को एक्वायर नहीं किया, ताकि उन्होंने क्या किया कि बाहर से पैसा उठाया और उसको यूज़ किया एक कंपनी को एक्वायर करने के लिए।
तो यहाँ पे पॉइंट एक्चुअली जो ये Pulak Prasad जी जो समझाना चाहते हैं वो ये है कि जब किसी कंपनी ऐसी कंपनी को एक्वायर करती है और फंड लेके, डेट लेके, तो जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट वो बहुत ही ज़्यादा होता है। मतलब यहाँ पे बुक के अंदर भी एक बहुत ही अच्छा एक एनालिसिस दिया गया है कि अगर बेयर एजी, ये जो कंपनी है एग्रोकेमिकल की, क्रॉप साइंस की, अगर उन्होंने लेट्स से कि ये एक्विजिशन नहीं किया होता, किसी भी तरह का डेट, एक्सटर्नल डेट नहीं लिया होता और कोई कंपनी को एक्वायर नहीं किया था और ऐसे ही अगर वो कंपनी चलती तो क्या होता। तो वहां पे वही बात हुआ है कि अगर वो सिर्फ और सिर्फ अपने अपना जो कोर बिजनेस है अगर उसी पे अगर वो फोकस करते तो वो कंटिन्यूअसली अपने शेयर होल्डर के लिए वेल्थ जनरेट कर पाते, क्योंकि उसी तरह का मार्केट में उनकी जो प्रोडक्ट्स है उनकी भी डिमांड थी। तो यही चीज़ वहाँ पे बोली गई है। और दूसरा यहाँ पे ये चीज़ भी डिस्कस किया है कि जब ये एक्विजिशन हुआ तो कंपनी को, मतलब बेयर जो क्रॉप साइंस की कंपनी थी उसका जो कोर बिजनेस था उसमें से भी उसको सेल करना पड़ा कुछ असेट, कुछ उसका बिजनेस जो था उसके कंपटीशन को ही उसको सेल करना पड़ा ताकि एटलीस्ट वो अपना जो इंटरेस्ट है वो उसको पे कर पाए। तो इतनी गंदी सिचुएशन हो सकती है अगर आपने कि अगर आपका डेट बहुत ज़्यादा है, आपने सिर्फ और सिर्फ एक्विजिशन करने के लिए ही आपने डेट उठाया है और अगर वो एक्विजिशन या तो मर्जर अगर सही नहीं हुआ तो उसके जो कंसिक्वेंसेस है वो बहुत ही सीवियर हो सकते हैं। तो ये दो केसेस आपको हमेशा याद रखना है। जब भी आप देखो कि आपने किसी स्टॉक में या किसी कंपनी में अगर आपने इन्वेस्ट किया है और वो कंपनी कंटिन्यूअसली किसी कंपनीज को एक्वायर कर रही है और अगर एक्वायर कर भी रही है तो क्या उसमें कुछ उसको मतलब ऐसा तो नहीं है ना कि वो जो कंपनी है वो एक्वायर कर रहे है उसका और उसके साथ कोई लेन देन ही नहीं है, मतलब कंप्लीटली अनरिलेटेड डाइवर्सिफिकेशन तो नहीं है। तो ये बहुत सारी चीज़ें आपको देखना है। प्लस आपको ये भी देखना है कि वो जो भी एक्विजिशन हो रहा है वो फंड कैसे करेंगे, कंपनी के पास जो अपने बैलेंस शीट पे जो पैसा है उसमें से ही वो लोग फंड करेंगे या बाहर से डेट लेंगे, क्या करेंगे। तो अलग-अलग केसेस में वो सिनेरियो अलग-अलग हो सकता है, बट आपको ये समझना है कि जब भी कंपनी डेट लेके फंड करती है, एक्वायर करती है, तो वो एक अच्छी बात नहीं है। एक्सेप्शंस कैन बी देयर. तो ये बहुत सारी चीज़ें आपको देखनी चाहिए। फिर नेक्स्ट है आपको हॉट सेक्टर जो है वो उसको हमेशा आपको अवॉइड करना है। मतलब कभी भी, मतलब लेट्स से कि जब अराउंड 2000, 2001 के जो टाइम था, जब जिसको हम डॉट कॉम बूम बोलते हैं, तो उस टाइम पे जितने भी आईटी कंपनीज थे वहाँ पे आईटी कंपनीज हो गया, आ, फिर यूएस के अंदर जितने भी टेक्नोलॉजी के स्टॉक्स थे वो मतलब पागलों की तरह बढ़ रहे थे, उस टाइम की बात कर रहे हैं। तो उस टाइम पे वैल्यूएशन का ज़रा भी कंफर्ट नहीं होता है। मतलब वहाँ पे every investor wants to invest in technology stock. मतलब ऐसे भी कंपनीज थी कि जो जिसका किसी भी तरह का टेक्नोलॉजी के साथ कोई भी रिलेवेंस नहीं था, बट सिर्फ और सिर्फ एक इन्वेस्टर का यूफोरिया उस टाइम पे चल रहा था टेक्नोलॉजी स्टॉक्स को लेके, तो उन्होंने अपने कंपनीज के नाम, नाम जो है वो भी चेंज करके मतलब वहां पे कहीं पे टेक्नोलॉजी भी डालना उन लोगों ने स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे भी इंडिया में भी आई थिंक मैंने एक जगह पे पढ़ा था, आई थिंक ट्विटर पे या कहीं पे, कि एक कंपनी है मतलब जो अपने इंडिया के स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है, जो अपना नाम जो है वो चेंज करके कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वहां पे लगा रही है। सोचो, तो इस तरह का यूफोरिया भी चलता है। और ये सेम चीज हमने द फ्यूचर फॉर इन्वेस्टर्स करके एक बुक है जो हमने भी इसी चैनल पे हमने डिस्कस किया, वो उसके सारे चैप्टर्स हमने डिस्कस किए हैं। और वहाँ पे यूफोरिया, बबल्स, बस्ट सारे सारी टर्म्स के बारे में भी केस स्टडीज के साथ हमने वो सारी चीज़ें डिस्कस की है। तो वहाँ पे भी हमने यही चीज़ देखा था कि बहुत सारी कंपनीज जब एक नैनो टेक्नोलॉजी का बूम आया था यूएस का स्टॉक मार्केट में, तो वहाँ पे भी कंपनी जो एक कंपनी जो एरोस्पेस में उसने भी अपना नाम चेंज करके नैनो टेक्नोलॉजी लगा दिया, जबकि उसका किसी भी तरह का कोई भी तरह का रिलेवेंस नहीं था। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे नैनो टेक्नोलॉजी का बूम चल रहा था मार्केट में, यूफोरिया चल रहा था। तो यही चीज़ें होती है, यही सारी चीज़ें हमें याद रखनी है, ध्यान रखनी है। दूसरा, जब भी आप किसी हॉट सेक्टर, मतलब लेट्स से अगर हॉट सेक्टर अगर कौन सा है, तो अभी के लिए अगर आप देखोगे तो यूएस के अंदर हम स्पेसिफिक अगर बात करें तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करके है। तो अभी वहाँ पे जितने भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जो स्टॉक्स है वो भी बढ़ रहे हैं। अगर वहाँ पे अगर इतने स्टॉक्स इतने बढ़ जाएंगे, अर्निंग्स जबकि उतनी आ नहीं रही है, तो होगा क्या कि उसका जो वैल्यूएशन है वो अनाप शनाप हो जाएगा। अभी ऐसे वैल्यूएशन पे आप अगर हॉट सेक्टर्स में अगर आप इन्वेस्ट करने जाओगे तो वहां पे आपका रिटर्न बनने का चांसेस बहुत ही कम हो जाता है। तो ये बहुत सारी चीजें हमें देखनी है जब भी आप कंपनी में इन्वेस्ट करो। आपको सिर्फ और सिर्फ सेक्टर हॉट लग रहा है, आपको उसका फ्यूचर बहुत ही सही दिख रहा है, बहुत सारे इन्वेस्टर ऑलरेडी घुस चुके हैं, कम, आ, सेक्टर अच्छा कर रहा है, कंपनीज अच्छा कर रही है, तो उस टाइम पे आपका पैसा नहीं बनेगा। आपको इन्वेस्ट कब करना है? आपको इन्वेस्ट तब करना है जब जो कंपनीज है वो डाउन टर्न में चल रही हो, मतलब मोस्ट हेटेड सेक्टर्स जो है वही आपका आपके लिए पैसा बना सकता है। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे वैल्यूएशन भी सस्ता है, कंपनी का जो बिजनेस है वो तो एज यूजुअल जो है वो चल ही रहा है। पॉसिबल है कि थोड़ा डाउन टर्न है तो उसका प्रॉफिट या सेल्स की जो ग्रोथ है वो कम आ रही हो, बट फ्यूचर में अगर कंपनी अच्छी है तो वो मैनेज कर ही लेगी जब डिमांड आएगी मार्केट में। तो आपको यही देखना है कि आपको हॉट सेक्टर में इन्वेस्ट करने से बचना चाहिए, क्योंकि उस टाइम पे वैल्यूएशन का कंफर्ट जरा भी नहीं होता है। और फाइनल अगर हम पॉइंट की बात करें इस चैप्टर में, तो यही है कि आपको ऐसी कंपनीज में भी इन्वेस्ट नहीं करना है कि जहां पे माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स है, जैसे मेरे मेरे और आपके जैसे, कि जिसका हम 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 ना हम कभी पॉसिबली कि हम वन परसेंट टू परसेंट स्टेक हम ना भी परचेस करें। तो ऐसी ऐसे बहुत सारे शेयर होल्डर्स होते हैं कि जिसके पास सौ, दो सौ, पाँच सौ शेयर्स होते हैं, एक शेयर भी हो सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो कैसा है वो हमें देखना है कि वो जिसके पास एक शेयर भी है तो क्या वो उसके लिए भी वो सोचता है क्या। तो यही हमें देखना है कि बहुत सारी बहुत बार ऐसा होता है कि जब भी कोई कंपनी का मर्जर होता है या तो कोई कंपनी उसको एक्वायर कर लेती है, तो हमने भी देखा है कि वहाँ पे एक शेयर का स्वैप रेशियो वगैरह रहता है कि अगर अगर आपके पास इस कंपनी के इतने शेयर है तो आपको वाई कंपनी के इतने शेयर मिल जाएंगे। तो बट यहाँ पे अगेन वही चीज़ है कि माइनॉरिटी जो शेयर होल्डर है क्या उसका ध्यान रखा गया था उस टाइम पे। तो फिर दूसरा है कि जब कंपनी एक्स्ट्रा शेयर्स इश्यू करती है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर को ना पता हो कि कंपनी के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, कंपनी का जो मैनेजमेंट है, क्या वो कंपनी के जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स है उसका भी वो ध्यान रख रही है जब भी वो किसी भी तरह का कॉर्पोरेट एक्शन ले रही है। तो तो बस हमें यही देखना है कि अगर आपका आ, आपका आपने जिसे भी जिस भी कंपनी में इन्वेस्ट किया है वहाँ पे अगर माइनॉरिटी शेयर होल्डर का अगर इंटरेस्ट जो है अलाइंड है तो आपको उस कंपनी में बने रहना चाहिए या तो इन्वेस्ट करना चाहिए, अदरवाइज आपको इसी कंपनी से दूर रहना चाहिए।
यही इस चैप्टर में मेनली ये जो यही सारे पॉइंट्स। हमने थोड़ा वीडियो थोड़ा ज़्यादा लंबा हो गया, बट मुझे लगा कि यहाँ पे हमें एक्सप्लेनेशन देना ज़रूरी था, तो वहाँ पे हमने दिया। तो बस यही सारे लर्निंग्स थे इस चैप्टर से। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you.